देवगर के कुंडा थाना छेत्र के करनी बाग में ट्विंकल नाम की छात्रा ने नए घर में फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली थी। लेकिन परीजन और अस्थानिय इसे हत्या बता रहे हैं। थाने में मामला दर्ज करने के बाद भी अब तक दोसियों को कोट ने नहीं किया जाए। महिलाओं ने कहा कि ट्विंकल घर में थी। परिवार के अन्य सदस्य घर में नहीं थे। और उनके शरीर पर कई चोट के निसान भी थे। ऐसे में संभावना जताया जा रहा है कि उसके साथ कुछ गलत कर उसकी हत्या कर दी गई होगी। और फिर इसे फासी की सकल दे दी गई है। महिलाओं ने कहा कि बेटिया बाहर तो सुरक्षित नहीं थी पर अब घर में भी सुरक्षित नहीं रही। ऐसे में जिला पुलिस इस मामले की अविलम जाच करें नहीं तो महिलाएं आंदोलन करेंगे। एक बच्ची घर में अकेली थी। बेटिया को बाहर बोलाया तक सुरक्षित नहीं तो घर में थी। और घर में उसको जगन में अपराच किया है। हम लोगों को जैसा लग रहा है कि सक्के दारे में उसके सरीर का निसान देखे। कहीं बेटि के साथ गलत ना करके उसको फासी दिया गया है। इसी से हम लोगों को बस मांग है कि दोसी को अधिलम की जबतार किया गया है। संट माइकल एंगलो इंडियन स्कूल मोहनपूर गोड़ा जारखन। जीहां CBSE द्वारा मानिता प्राप्त सिनियर सेकेंडरी स्कूल जहां पर एडमिस्न ओपन हो चुके हैं। जीहां यहां कच्छा नर्सरी से कच्छा बारवी तक की पढ़ाई योग्य अनुभवी एवं प्रसिक्चित सिछक्षिक्चिकाओं की द्वारा करवाई जाती है। यहां पर हर वर्स बच्चे बोड में 100% रिजल्ट देते हैं। इसके अलावा इस स्कूल में कई और भी सुविधाएं हैं। जैसे बोईज एन गर्ल्स के लिए सेपरेट होस्टल की सुविधा, ट्रांस्पोर्टेशन की सुविधा, साइन्स लाब, लाइब्रेरी, कंप्यूटर लाब, खेल कूद, इंग्लिस स्पोकेन, इत्यादी। तो आप अपने बच्चे के सरवांगिर विकास एबं उज्वल भविस्व के लिए आज ही नामांकन कराएं संत मायकल एंगलो इंडियल स्कूल मोहनपूर गोड़ा जारकन में।